omshanti. 20 नवंबर के शिवरदान में आप सबका स्वागत है। हम बोलते तो बहुत हैं, लेकिन क्या हमारे बोल में इतनी ताकत है कि उसके पहले ही किसी को असर पड़ जाए? राज तो यही है कि परमात्मा कहते हैं कि आप जब किसी को बोलते हो तो आप अंदर क्या सोच रहे होते हो, वो सोच करके क्या जो बोलते हो उसका असर जो सोच है, उसकी जो एनर्जी है वो लोगों तक पहले पहुंचती है। तभी हम कभी कभी कहते हैं कि ये इंसान मेरी बात मानता ही नहीं है, मेरी चीज़ सुनता ही नहीं है ये इंसान। तो उसका मेन कारण परमात्मा में यही कहते हैं कि आपकी जो सोच है उसको अपने बोल के साथ में मिलाओ। तो वाचा के साथ मनसा द्वारा शक्तिशाली सेवा करने वाले सहज सफलता मूर्त भवा। तभी कहते हैं ना, सोच करके बोलो। तो सोचना क्या है, पहले उसको क्लियर करना है। यानी कि अंदर से हम किसी के प्रति नफरत है, घृणा है, या किसी से हम तंग आए हैं और उसको कह रहे हैं भैया ये काम कर दो ना यार, और अंदर से कैसे तंग आए तो शब्द कैसे निकले, सुना ना आपने, उसके अंदर एनर्जी कैसे निकली, परेशान होकर के बोल रहे हैं। तो जो अंदर की जो परेशानी है वो उधर तक पहुंच जाती है, हम वो एनर्जी ट्रांसफ़र कर देते हैं, तो वो इंसान भी फिर उस बात को कैच नहीं कर पाता। बिकॉज एक वेवलेंथ होती है, एक फ्रीक्वेंसी होती है। अगर हम किसी को प्यार से, यानी कि बाहर से मुख से प्यार से बोल रहे हैं लेकिन अंदर भी प्यार हो, दोनों चीज़ें मैच करें, तब जाके उस व्यक्ति को लगेगा हाँ ये वो करना है, ये इंपॉर्टेंट है। तो वाचा के साथ मनसा द्वारा शक्तिशाली सेवा करने वाले सहज सफलता मूर्त भवा। जैसे वाचा की सेवा में सदा बिजी रहने के अनुभवी हो गए हो। हम हर दिन वरदान सुनते हैं, ये भी एक वाचा सेवा है, बिजी हो गए। ऐसे हर समय वाणी के साथ साथ मनसा सेवा स्वतः होनी चाहिए। औरों के प्रति अच्छा सोचना, और के प्रति अच्छी भावना रखना, और सिर्फ आकर के वाचा सेवा नहीं करना, मतलब कि अंदर भी जो है और बाहर भी जो है एक बराबर रहना। मनसा सेवा अर्थात हर समय हर आत्मा के प्रति स्वतः शुभ भावना और शुभकामना के शुद्ध वाइब्रेशन अपने को और दूसरों को अनुभव हों। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट किसको अनुभव हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक हम अपने अंदर की जो एनर्जी, जो feelings हैं, है ना, हमारे जो संकल्प है वो एक फीलिंग क्रिएट करते हैं। जब तक वो feelings को अगर हम क्लियर नहीं करते हैं बिल्कुल किसी के प्रति, हम चाहे जितना भी उनसे मीठा बोलने आगे से, अरे कैसे हैं आप, सब ठीक है ना, अरे पाई लागू, अरे नमस्ते, चाहे जो भी भाषा में आप कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल बोले, आप उनको प्यार से बोले मुख से सामने से, लेकिन उनको फील होगा कि ये ढोंगी हैं। क्यों? क्योंकि हमने अंदर की जो feelings हैं उनके प्रति, हमने दस दिन तक, दस साल तक उनके प्रति हमने घृणा, नफरत औरों को उनके बारे में बोला उल्टा सीधा, उसके बाद में जाकर के उनसे मीठी बातें कर रहे हैं सामने से, नहीं हो पाएगा। इसलिए परमात्मा कहते हैं पहले किसको अनुभव हो, पहले स्वयं को वो शुद्ध वाइब्रेशन, शुद्ध शुभ कामना, शुभ भावना की वाइब्रेशन पहले खुद को फील हो कि मैं ऐसे सोच रहा हूँ आत्मा इनके प्रति, या सोच रही हूँ। उसके बाद में किसको फील होगा, उनको अनुभव होगा। मन से हर समय सर्व आत्माओं के प्रति दुआएं निकलती रहें।
ये किसको फ़ायदा करेंगी? आप सोचिए, सबसे पहले सोर्स कौन है? हम आत्मा हैं, तो सोर्स को सबसे पहले फ़ायदा होगा ना। गंगा जहाँ से बहती है, पानी जहाँ से बहता है, तो सबसे पहले जहाँ से बहता है उसको गीला करते निकलता है। तो उसी तरीके से हमारी जो सोच है जितनी प्योर होगी, जितनी पवित्र होगी, गंगा समान बिल्कुल प्योर होगी, ज्ञान की गंगा वो समान प्योर होगी, तो ऑटोमेटिकली हमारा मन भी क्या होता जाएगा, शीतल होता जाएगा, प्योर होता जाएगा। फ़ायदा सबसे पहले हमें होगा। फिर आप ये भी भूल जाएंगे कि मेरे को इससे घृणा है, इससे मुझे बदला लेना है, इसने मेरे को ऐसे कैसे कह दिया, बिकॉज आपको पता होगा कि आपने एक बार अनुभव कर लिया होगा कि अगर मैंने इसके बारे में बुरा सोचा तो आज मेरा पूरा दिन बुरा जाने वाला है, मेरा मूड ऑफ होने वाला है। तो इसलिए आपका कहना है नहीं नहीं, मेरे को शुभ भावना रखनी, शुभकामना रखनी भैया अपने लिए ही करना है, किसी और के लिए नहीं करना है। तो परमात्मा कहते हैं अनुभव है मन से हर समय सर्व आत्मा के प्रति दुआएं निकलती रहें, तो मनसा सेवा करने से वाणी की एनर्जी जमा होगी। किसकी एनर्जी जमा होगी? वाणी की एनर्जी। पहले संकल्पों से आपने किसके बारे में अच्छा सोचा, फिर आपने जो बोला, दूसरे आगे जो आत्मा है वो तो बुद्धू तो नहीं है, वो बेवकूफ़ तो नहीं है, उसको ना समझ भी नहीं कर सकते हैं, वो फील कर लेती है। हर कोई फील कर लेता है ना कि ये थोड़ा ढोंग से मेरे से बात कर रहा है, ये बिल्कुल जेन्युइनली मेरे से बात कर रहा है, इसने जो कहा, इसने जो सोचा, इसकी जो भावना मेरे प्रति क्लियर है, इसलिए हम किसी को बुद्धू बना नहीं सकते हैं। तो जब हम बिल्कुल ही अंदर से साफ और बाहर से जब साफ जो बोलते हैं, जो अंदर बाहर सेम होता है, तो वो एनर्जी जमा होती है हमारे बोलने में, और ये मनसा की शक्ति शाली सेवा सहज सफलता मूर्त बना देगी। ये सबको सिखाया जाता है brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में। आप भी आकर के इस विद्या को गहराई से समझें। omshanti इसके साथ।